सबको जय मसीह की। प्रभु यीशु मसीह के मधुर नाम से मैं आप सबों का स्वागत। और इन दिनों में आप मसीहियत का इतिहास, मसीही इतिहास आप पढ़ रहे हैं और उसमें से चौथा पार्ट आ, जो मैं आपको शिक्षा देने जा रहा हूँ वो है मसीहियत का विस्तार। सो मसीहियत के विस्तार में भी आ, समय सीमा जो है मेरा आ, जिसको मैं बताना चाह रहा हूँ वो है तीन सौ तेरह से पाँच सौ नब्बे एडी ईसा पूर्व जिसको बोलते हैं। आ, उस समय से आ, मैं आपको मसीह का इतिहास जो है आ, बताने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले हमें मसीहत के इतिहास में आ, कुछ ऐसी बातों और कुछ ऐसे सम्राटों के विषय में, क्योंकि हम एक समय सीमा के अंदर मसीही इतिहास को बढ़ते हुए या उसके परिस्थितियों को देख रहे हैं, तो हम इस बात को देखते हैं सबसे पहला कि मसीहियत और कॉन्स्टेंटाइन सम्राट जो है आ, उनका क्या योग था या क्या योगदान था, तो दोनों के बीच में क्या संबंध थे। सो इस प्रकार से इतिहास बताता है कि मसीहियत अपनी उत्पत्ति से सताव से होकर के गुजरी है। अक्सर जब आप इतिहास को देखेंगे तो शुरू से ही, जब बाइबल को भी देखेंगे तो शुरू से ही मसीहियत एक सतावों से होकर के हाँ, हमेशा गुजरी है। आ, लेकिन कॉन्स्टेंटाइन सम्राट के समय में आ, ऐसा हुआ कि मसीहियत की तरफदारी उसने आ, की और आज़ादी और प्रशासन के द्वारा विशेष दर्जा जो है आ, दिया गया। सो कॉन्स्टेंटाइन जो है आ, इसको आ, सह दिया, मसीहियत को सह दिया और एक आज़ादी दी आराधना करने के लिए, बाइबल पढ़ने के लिए, सुसमाचार प्रचार करने के लिए, और इस प्रकार से इसको एक विशेष दर्जा भी दे दिया। यह समय मसीहियत के इतिहास में बहुत ही महत्वपूर्ण रहा है। सो जब हम आ, आ, इस समय को देखते हैं, जब कॉन्स्टेंटाइन का समय जो था वो बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही आ, लाभकारी या एक फायदेमंद समय मसीहियत के लिए रहा और महत्वपूर्ण रहा। सो मसीहियत में कई कई जो है अच्छाइयां उभर कर आ गई आ, तथा कई बुराइयां भी समा गई। तो चूंकि आजादी दी गई और इस प्रकार से जब कई बार आ, पॉलिटिकल आज़ादी या एक प्रकार की राजनीतिक आज़ादी भले ही मिल जाती है, लेकिन नैतिक रीति से बहुत सारी ऐसी चीजें भी समा गई जो मसीहियत में आ, बुराई गिनी जाती है। सो कॉन्स्टेंटाइन सम्राट ने यह कहा कि मसीहियत को सताने के द्वारा मिटाया नहीं जा सकता। उसके पहले उसने आ, इस बात को कहा कि मसीहियत को सताया नहीं जा सकता और इसको मिटाया नहीं जा सकता एक्चुअली। इसलिए जो है मसीहियों का परमेश्वर अन्य ईश्वरों से शक्तिशाली है। सो आ, उसने इस सम्राट ने इस प्रकार से कहा कि मसीहियों का परमेश्वर जो है अन्य जितने भी ईश्वर इस पृथ्वी पर पाए जाते हैं उन सबसे शक्तिशाली है, और यहाँ तक कि रोमन सम्राट से भी, क्योंकि उस समय भी रोम का शासन बहुत ही, रोम का सम्राट जो है आ, एक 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 विश्व प्रसिद्ध आ, कहा जा सकता है कि वो सामर्थी थे। और उसने कॉन्स्टेंटाइन ने कहा कि रोमन सम्राट जो है अपने आप में जो शक्तिशाली है उससे भी इनका परमेश्वर जो है बढ़कर परमेश्वर है। और ये बात जो है बहुत ही आ, सोचनीय है जो उसने कहा। सो, दूसरी चीज उसने कहा कि मसीहियत एक सूत्र में बढ़ी हुई एक शक्ति के रूप में है, यदि उससे प्रोत्साहित किया जाए, वह सामर्थ्यवान सामर्थ्यवान बनाया जाए तो उसका राजनीतिक फायदा उठाया जा सकता है। ओके, सो अब जो है यहाँ पर कॉन्स्टेंटाइन का आ, एक आ, इच्छा या एक पॉलिटिकल गेम भी अभी से नजर आता है जो आप आ, आगे देखेंगे भी। सो, उसने इस प्रकार से कहा कि मसीहियत जो है आ, एक सूत्र में बढ़ती है और एक ऐसी शक्ति है जो मसीही लोग एक होकर के आगे बढ़ते हैं, झुंड के झुंड, हाँ, क्योंकि उस समय भी आ, पूरा समाज के समाज, कंट्री की कंट्री जो है मसीह मसीही में बदलते जा रहे थे। तो उसने इस बात को कहा कि यदि इनको प्रोत्साहित किया जाए और इनको शक्तिशाली बनाया जाए तो क्या हो सकता है, इसका राजनीतिक फायदा उठाया जा सकता है। सो, इस तरह से इन उपरोक्त कारणों के कारण या या इन बातों के कारण, चूंकि मसीही जो है एक शक्तिशाली और सामर्थ्यवान हो सकता है, बनाया जा सकता है, और इनका परमेश्वर जो है सारी शक्तियों से ऊपर है, सारे ईश्वरों से ऊपर है। तो कॉन्स्टेंटाइन का एक सुझाव था और उसका एक झुकाव जो है मसीहियत की तरफ जो है हो गया। और वह यह कहता है कि जब मेल्वियन के युद्ध के समय में, ओके, उसने आकाश में क्रूस के चिन्ह को देखा। मेल्विन का जब युद्ध हुआ तो उसने कहा कि मैंने आकाश में एक क्रूस के चिन्ह को देखा और एक आवाज को मैंने सुना, और इस चिन्ह के साथ वो क्या हो गया, विजयी हो गया। और इसलिए चूंकि वो विजयी हो गया, आ, विजयी होने के बाद उसने तुरंत चील के चिन्ह को बदलकर क्रूस का चिन्ह अपने राज दरबार में इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। सो कॉन्स्टेंटाइन के समय जो है वो चील का चिन्ह होता था, जो उनका सिंबल था या राष्ट्रीय सिंबल था, उसको उसने बदल दिया और क्रूस का चिन्ह जो है वहां पर लगा दिया। और उसके बाद जो है उसने एक आदेश जारी की, ठीक है। सो उस आदेश को जारी किया और इस प्रकार से आ, पहली आदेश जो है इस प्रकार से है कि अपने राज में मसीहियत के प्रति उदारवादी व्यवहार करने लगा। सो जितने लोग भी मसीही थे, अब कोई सताव नहीं, कोई कष्ट नहीं, और पॉलिटिकल रूप से, सामाजिक रूप से ये मसीहियों के ऊपर कोई प्रतिबंध नहीं। सो एक प्रकार का उदारवादी या उनकी मदद करने वाला, उनकी सराहना करने वाला, उनकी देखरेख करने वाला, उनको आजादी देने वाला कॉन्स्टेंटाइन बन गया। और ये आदेश भी जारी किया आपने सारे राज में। सो उसके बाद जो है आ, दूसरा चीज क्या हुआ कि मसीहियत के प्रति अनुकूल बन गया। मसीहियत के लोगों के साथ या मसीही जो आ, बातें हैं उनके अनुकूल या क्या क्या हो रहा है उसके आ, उसका फॉलो करने लगा, उसके अनुसार कार्य होने लगे। सो उसने फिर क्या किया कि रविवार को अवकाश भी घोषित कर दिया। सो रविवार का जो दिन था, चूंकि आराधना का दिन और सप्ताह का पहला दिन, परमेश्वर का दिन, इसलिए उसने क्या किया कि रविवार को अवकाश घोषित कर दिया और 25 दिसंबर को भी अवकाश घोषित कर दिया। तो ये उदारवादी का एक या अनुकूल होने का एक बहुत बड़ा उदाहरण है। आ, जैसे हमारे देश में भी 25 दिसंबर को या रविवार को अवकाश होता है। आ, लेकिन बहुत सारे किंतु परंतु भी हैं, लेकिन उस समय ऐसा कोई किंतु परंतु नहीं था। 25 दिसंबर को, रविवार को आप जैसे आराधना करना चाहते हैं, आप जो मसीह के लिए करना चाहते हैं वो सब कुछ आप कर सकते हैं। उसके बाद तीसरी चीज उसने क्या आदेश जारी की कि राजकोष से चर्च भवन बनवाने लगा तथा पुरोहितों को योगदान देना प्रारंभ कर दिया। सो एक तरह से पुरोहितों के लिए एक सैलरी बेसिस या उनकी उनकी आर्थिक रीति से सहयोग देना शुरू कर दिया और चर्च भवन जो है वो बनवाना शुरू कर दिया। और उसके लिए वो जितना भी खर्चा होता था वो राजकोष से या राज दरबार से या अपने खजाने से वो दिया करता था। चौथी क्या आदेश जारी की और क्या वहां पर लागू किया कि पुरोहितों और पादरियों को कर में छूट दी जाएगी। इसका मतलब टैक्सेस जो है वो पादरी लोग और जो पुरोहित लोग हैं वो टैक्स नहीं देंगे। इस प्रकार की प्रावधान जो है उसने लागू किया। और पांचवा चीज कि अपने राज में चील के चिन्ह को हटाकर क्रूस के चिन्ह का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। आ, आ, समझाने के लिए जैसे हमारे देश में वो आ, तीन तीन मुख वाला जो शेर दिखाई देता है आ, वो चिन्ह है हमारे देश में। आ, वैसे ही जो है वहां पर चिल जो है, चिल मतलब काइट और या या ईगल, आ, वो चिन्ह था जिसको उसने बदल करके वहां पर क्रूस का चिन्ह जो है इस्तेमाल करने लगा अपने पूरे सम्राट साम्राज्य में। और छठवीं बात इसने वो किया कि उसने परोक्ष रूप से परोक्ष रूप में चर्च की गतिविधियों में भाग लेना प्रारंभ कर दिया। सो परोक्ष रूप का मतलब यह है कि वो आ, सारे दुनिया देख रही है कि राजा जो है या ये सम्राट कॉन्स्टेंटाइन जो है आ, राजा से ऊपर सम्राट जो है बहुत सारे राजाओं के ऊपर ये हुआ करते थे, इसलिए इनको सम्राट जो है कहा जाता था। और ये सम्राट कॉन्स्टेंटाइन जो है अब चर्च में आकर के बहुत सारी गतिविधियों में भाग लेना प्रारंभ कर दिया और आ, चर्च में आना जाना शुरू कर दिया। और यद्यपि आ, अपने मृत्यु शैया तक उसने बपतिस्मा नहीं ली। ये है पॉलिटिकल गेम जो मैं आपको बता रहा था कि परोक्ष रीति से वो चर्च में जाना शुरू कर दिया और सब चीज होने लगी, लेकिन उसी के समय वो बपतिस्मा भी नहीं लिया। ओके, सो उसने सैद्धांतिक बातों में भी हस्तक्षेप किया है? और बहुत सारे इसका मतलब ये भी है कि जो आजादी दिया भी था लेकिन पॉलिटिकल रीति से बहुत सारे व्यवधानों में या जो मसीही पद्धतियाँ होती हैं या नियम होते हैं, उनमें भी कहीं ना कहीं किसी न किसी रीति से उसने हस्तक्षेप भी किया। इसमें को कोई दो राय नहीं है, क्योंकि वो अपनी बातों को आ, चलाना चाहता था। और उसके बाद उसने सातवीं चीज ये की कि उसने मसीहियत को राजधर्म घोषित किया तथा बपतिस्मा की विधि को डुबकी के स्थान पर छिड़काव की विधि का शुरुआत करवा दिया। सो ये जो है आ, एक हस्तक्षेप जो जिसको कहा जा सकता है, वो क्या हस्तक्षेप था कि राजधर्म घोषित किया, ये सही है, चलेगा, आ, क्योंकि उस पूरे साम्राज्य में मसीही धर्म जो है ही प्रमुख रहेगा, और उसने तो घोषित कर दिया, लेकिन उसके साथ साथ आ, विधि में जो है फेरबदल किया। और वो क्या था? वो ये था कि जो डुबकी का बपतिस्मा होता है, अब डुबकी का बपतिस्मा हो ना हो, छिड़काव का बपतिस्मा वो घोषित कर दिया और शुरू कर दिया। सो उसके राज में बिना वचन के ज्ञान के ही मसीही बनाने के लिए सबके ऊपर पानी छिड़का गया। ठीक है, सो ये आ, ये उसकी रीति थी कि चूंकि मसीही धर्म राज्य और सम्राट और साम्राज्य है, इसलिए सबको मसीही बनना है। तो कैसे बनेंगे? सबको एक एक बार डुबाना नहीं है, सबको जो है एक बार पानी छिड़क दो और सब लोग मसीही बन गए। लेकिन इसमें हम इस बात को भी देखते हैं कि मसीह के वचन का कोई भी ज्ञान नहीं था, किसी प्रकार के उनके अंदर आ, तब्दीली नहीं थी। सो अब मसीही होना एक सौभाग्य होता, हो गया था, क्योंकि अब कोई खतरा नहीं था, कोई सताव नहीं था। सो लोग जो है इस सौभाग्य को प्राप्त करने के लिए कि कोई उनको सताव ना हो, या वो वो भी इज्जत या वो भी सम्राट या साम्राज्यों के आ, आ, के नजर में एक प्रकार के प्रेस्टीज को या एक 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 प्रकार के इज्जत को पाए, वो था मसीही बनना। मसीही बन जाओ और इसका मतलब आप बहुत अच्छे हो गए। सो इस तरह से जो है उसने कॉन्स्टेंटाइन ने बढ़ावा दिया और इस प्रकार की बातों को अपने साम्राज्य में लागू किया। सो चौथी और पांचवी सदी में केवल चर्च ही गरीबों और जरूरतमंदों का मददगार था। ठीक है, सो चौथी या चौथी और पांचवी सदी में जो है जितने भी गरीब लोग थे, जितने भी अनाथ लोग थे, जितने भी आ, ऐसे लोग थे जिनको मदद की आवश्यकता थी, जरूरतमंदों की, उसको मदद आ, कलीसिया जो है या चर्च ही किया करता था।
ठीक है। सो इस प्रकार से जो है विभिन्न चर्च की मानवीय सेवाओं से आकर्षित होकर के हजारों लोगों ने मसीहियत को स्वीकार किया। क्योंकि चर्च जो है इस प्रकार के मानवीय या इस प्रकार के आ, जो जो आ, जो लोगों की सेवा या लोगों की मदद कर रहा है, इससे सब लोग बहुत प्रभावित हुए, आकर्षित हुए और बहुत सारे आ, लोग जो हैं, हजारों हजार लोग जो हैं मसीहियत को उन्होंने क्या किया, स्वीकार कर लिया। और रोमन साम्राज्य में मसीहियत का बहुत बड़ा फैलाव हो गया। सो रोमन रोज तो राज करते थे और रोमी लोग जो है मसीहियत को तवज्जो नहीं देते थे या उसको महत्व नहीं देते थे, लेकिन कॉन्स्टेंटाइन के आने के बाद या कॉन्स्टेंटाइन के प्रभाव के बाद जो है इस प्रकार से जो आजादी और जो छूट और जो चीजें उसने लागू की रोम साम्राज्य में है, या रोमन साम्राज्य में भी मसीहियत का बहुत बड़ा फैलाव हो गया और मसीहियत बढ़ने लगी। सो हम इस प्रकार से आ, देखते हैं कि आ, आ, के, के, कि आ, किस तरह से जो है अन्य स्थानों में आ, आ, मसीहियत का विकास हुआ, उस चीज को हम लोग देखते हैं। तो पहला जो है पश्चिमी यूरोप में, ठीक है, जो आ, रोमी साम्राज्य का एक भाग पश्चिमी यूरोप है। सो रोमी साम्राज्य के बाहर भी मसीहियत का विकास हुआ। सो यूरोप जो है आ, वो रोमी साम्राज्य से बाहर था, लेकिन फिर भी इस तरह से मसीहियत का विस्तार होना शुरू हो गया। और इसमें पश्चिमी यूरोप में एडी तीन सौ ग्यारह से लेकर के तीन सौ छियानवे में मार्टिन टूरस जो है आ, की अगुवाई में आ, कोल्विस फ्रैंक जो है आ, जर्मनी के एक राजा ने युद्ध के समय में एक वाचा बांधी और वाचा यह बांधी उसने कि यदि मसीह उसके शत्रुओं को हराने में उसकी मदद करेगा तो वह भी मसीही बन जाएगा। सो ये पॉलिटिकल एक तरह से सिनेरियो है, पॉलिटिकल एक ऐसा आ, युग था जिसमें सब लोग सक्सेस होना चाहते थे, चाहे उनको कुछ भी करना पड़े। तो उसने क्या किया कि इस प्रकार से कहा कि कोल्विस फ्रैंक ने कि यदि मेरे शत्रुओं को हराने के लिए इनका परमेश्वर या मसीहियों का परमेश्वर यदि मदद करता है तो मैं क्या हो जाऊंगा, मसीही बन जाऊंगा। और हो भी गया। सो वह विजयी हो गया और राजा ने मसीह को स्वीकार किया। ठीक है, आ, चूंकि उसने ऐसा पब्लिकली वादा किया था, और इसलिए क्या हुआ कि एडी चार सौ छियानवे में क्रिसमस के दिन आ, उसने अपने तीन हजार योद्धाओं के साथ क्या किया, बपतिस्मा लिया।
सो एडी चार सौ छियानवे में या ईस्वी सन ईस्वी चार सौ छियानवे में क्रिसमस के दिन, इसका मतलब 25 दिसंबर के दिन उसने 3000 योद्धाओं का मतलब सैनिकों के साथ उसने क्या किया, बपतिस्मा लिया। और इस प्रकार जर्मनी में मसीहियत का प्रचार प्रसार हुआ। सो जर्मनी में पूरा प्रचार आ, फैल गया और इस तरह से इस राजा के चलते भी और तीन हजार योद्धाओं सैनिकों के बपतिस्मा लेने के बाद जो है जर्मनी में मसीहियत का बहुत बड़ा प्रचार प्रसार फैल गया। परंतु क्लोविस राजा के समय में मसीहियत की गहराई चमड़ी से ज्यादा नहीं थी। इसका मतलब हमारी चमड़ी, हमारा चमड़ी कितना आ, पतला होता है, उतना ही मसीहियत जो है पतला था। इसका मतलब उसमें कोई गहराई नहीं थी, या मसीहियत जो है पूर्ण रीति से ये आ, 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 लोगों के अंदर घर नहीं किया था। मसीहियत था बस हो गया, मसीह बन गए, मन गए, बन गए बस। ना तो आ, मसीहियत की कोई ऐसी बातें जो है उनके अंदर आ, नहीं थी। सो फिर क्या हो गया कि उसके बाद जो है मसीहियत जो है इंग्लैंड से आयरलैंड और उसके बाद स्कॉटलैंड में भी पहुंच गई। सो स्कॉटलैंड में भी मसीहियत जो है पहुंच गई। और उसके बाद पांचवी सदी में आयरलैंड में सुसमाचार को एक दास जो है, दास का पुत्र, इसका मतलब एक गुलाम था, उसका पुत्र प्रेरित पैट्रिक जिसका नाम था, वो आयरलैंड में परमेश्वर के वचन को लेके गया। जैसे हम जानते हैं कि हमारे देश में, हाँ, भारत देश में आ, सुसमाचार कौन लेकर के आया? थॉमस, जो यीशु मसीह का चेला था। वैसे ही पांचवी सदी में, पांचवी सदी में आ, आयरलैंड में आ, ये आ, प्रेरित पैट्रिक जो है सुसमाचार के संदेश को लेकर के आया और वहां पर सुसमाचार को फैलाया गया। उसके बाद आ, वह भले ही आयरलैंड से भाग गया, लेकिन आयरलैंड के लिए उसके पास बहुत बड़ा बोझ था। आ, बहुत सारे सताव या बहुत सारे आ, बातों के कारण उसको आयरलैंड छोड़ना पड़ा और आ, लेकिन वो हमेशा जो है आयरलैंड के लिए उसने बोझ रखा। जैसे हमारे देश में भी बहुत सारे लोगों के लिए आ, एक एक बहुत बड़ा प्रताड़ना का कारण रहा जो विदेशों से आकर के यहाँ मसीह थे या पास्टर थे या जैसे भी उनका विश्वास था, और यहाँ से उनको भगा दिया गया और उनका वीजा कैंसिल कर दिया गया या बहुत सारी चीजें हुई जिसके कारण उनको भारत छोड़ना पड़ा, लेकिन वो आ, भारत के लिए प्रार्थना करते हैं। वैसे ही ये आ, प्रेरित पैट्रिक जो है वो आयरलैंड में तो नहीं रहा, भागना पड़ा उसको, छोड़ना पड़ा, लेकिन हमेशा उसके लिए उसको बोझ रहा है। लेकिन फिर क्या हुआ कि 20 वर्ष के पश्चात या 20 वर्ष के बाद वह आयरलैंड फिर से आया, क्योंकि उसके पास बोझ था। और एडी 432 से लेकर के 461 एडी तक उसने कार्य किया फिर से आयरलैंड में। सो ये जो है कमिटमेंट या इस प्रकार के बोझ या समर्पण को हम आ, पैट्रिक के जीवन में देखते हैं। और फिर उसके बाद आ, इस प्रकार से इतिहास बताता है कि ब्रिटेन का बिशप निनियन स्कॉटलैंड में मिशनरी के रूप में गया। कहा? स्कॉटलैंड में। आयरलैंड, स्कॉटलैंड, ये सब जो है यूरोपियन टेरिटरी है, यूरोपियन क्षेत्र है। सो स्कॉटलैंड में मिशनरी के रूप में गया और एटी 550 में आयरलैंड से सन्यासियों का एक दल जो है स्कॉटलैंड आया, क्योंकि आयरलैंड ऑलरेडी जो है आ, आ, परमेश्वर में प्रभु में बहुत आगे बढ़ गया था। सो इसलिए वहां से आ, मिशनरियों का एक दल, मिशनरियों का एक झुंड जो है आ, आयरलैंड स्कॉटलैंड में आया और कई देशों में सुसमाचार का प्रचार प्रसार हुआ। सो आयरलैंड, स्कॉटलैंड के साथ साथ बहुत सारे ऐसे छोटे बड़े जो टेरिटरी से क्षेत्र थे जो पश्चिमी यूरोपियन कंट्रीज में या पश्चिमी यूरोप में वहां पर प्रचार प्रसार होने लगा। और मठों से निकले मसीही साधु सन्यासियों ने उच्च पवित्र जीवन बिताया तथा प्रेरितों के आधार पर साधारण मसीही शिक्षाएं देना प्रारंभ किया, जिसका लोगों के ऊपर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा। सो, आप इस बात को जानें कि मठ जो है, इसका मतलब आ, मठ में रहने वाले जो सन्यासी प्रेरित लोग, जो उस समय के प्रेरित लोग या साधु जिनको कहा जाता है, वो मठों में रहा करते थे। और उसके बाद उन्होंने क्या किया, आ, मसीही जीवन को प्रेरितों के आधार पर या वचन के आधार पर, बाइबल के आधार पर अपना जीवन जिया और वैसे ही जो है साधारण जीवन जीते हुए मसीह शिक्षाएं दी, जिसका लोगों के ऊपर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा। और इस तरह से पश्चिमी यूरोप में जो है मसीह का प्रचार हुआ और वहाँ पर मसीहियत बढ़ी। सो आ, अब एशिया माइनर में देखते हैं कि एशिया आ, प्रांत में हम इस बात को देखते हैं कि फारस में, हाँ, फारस में जिसको फ्रांस भी इंग्लिश में कहा जाता है, फ्रांस में मसीहियत का बहुत बड़ा विस्तार हुआ। सो फारस का राजा जो है मसीहियों को रोम के एजेंट के रूप में देखा करता था और उन्हें सताया करता था। सो एडी तीन सौ उनचालीस से लेकर के एडी तीन सौ उन्नासी तक के मध्य में क्या हुआ, एशिया में सोलह हजार मसीहियों को मार दिया गया और वो सोलह हजार मसीही शहीद हो गए। सो रोम से युद्ध के पश्चात पर्शिया में शांति हुई और वहाँ पर कैथोलिक चर्च की स्थापना हुई, यहाँ पर पर्शिया में। सो पर्शिया में आ, बहुत सारे युद्ध के पश्चात युद्ध हुआ और उसके बाद जो है एक शांति आई और युद्ध थम गया और वहाँ पर कैथोलिक चर्च की स्थापना हुई। और इस तरह से जो है मसीहियत जो है अब फ्रांस से आ, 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 चीन तक, चाइना जिसको बोलते हैं, चीन तक जो है फैल गया। और एडी 345 के करीब में 400 मसीहियों, मसीही परिवारों ने क्या किया, सीरिया से भारत आ गए एवं भारत में भी मसीहियत का क्या हो गया, आ, एक गति और एक शक्तिशाली आ, गति मिला। और मसीहियत में भी आ, सीरिया के आ, लोग जो है, सीरिया के मसीही परिवार जो है आकर के वहाँ पर भारत में जो है मसीहियों का विकास किया और मसीही गति पकड़ी और शक्तिशाली हो गया। उसके बाद जिसने भारतीय चर्च को सीरियन चर्च बनाया। तो जब आप मसीही या भारतीय इतिहास को जब आप पढ़ेंगे विशेष रीति से, तो अभी ये भारतीय इतिहास को पढ़ेंगे तब आप पढ़ेंगे कि सीरियन चर्च आ, क्या कहलाता है और ये जो है इसका आ, क्या मूल है या ये आधार है कि 400 मसीही परिवार जो सीरिया से भारत में गए, उन्होंने यहाँ पर कलीसिया की स्थापना की और उस कलीसिया को सीरियन चर्च भी कहा जाता है, जो आज भी सीरियन चर्च हमारे साउथ, कम से कम साउथ इंडिया में पाया जाता है। सो इथोपिया में भी भारत के साथ साथ इथोपिया में भी मसीहियत का बड़ा फैलाव हुआ और इथोपिया भी मसीही लोगों का वहाँ पर जत्था पाया जाने लगा। सो अब जो है मसीहियत एक अंतर्राष्ट्रीय धर्म बन गया, चूँकि एशिया में, पश्चिमी यूरोप में और आयरलैंड में और फारस में और हर एक जगह में मसीहियत फैल गया। और इसलिए अब ये क्या हो गया, अंतर्राष्ट्रीय धर्म के रूप में घोषित कर दिया गया। सो इस तरह से जो है हम इतिहास को आगे बढ़ते हुए जब देखते हैं तो लिखा है, आ, दूसरी बात हम ये भी देखते हैं कि चर्च का जीवन या मसीही साधु सन्यासी लोगों का आ, क्या रोल था और क्या परिस्थिति थी, इस बात को भी देखते हैं। सो चौथी एवं पांचवी सदी में है, काफी लोग जो है चर्च में आ गए, मतलब मसीही बन गए, कलीसिया में आ गए और कलीसियाओं में बहुत बड़ी भीड़ जो है आने लगी। मतलब चर्च में या कलीसियाओं में बहुत बड़ी भीड़। और इसलिए आपने देखा होगा कि पहले के जो चर्च यदि भारत में भी बने हैं वो बहुत विशाल और बहुत बड़ा होता था ताकि लोग जो है बैठ सके और उसका लुत्फ ले सके और आज़ादी के साथ आराधना कर सके। सो वो पैटर्न बना क्योंकि बहुत सी भीड़ जो है आने लगी। सो लेकिन जीवन में परिवर्तन या उद्धार का सही अनुभव उनके पास नहीं था। सो भीड़ के भीड़ जो है आ, आ, कलीसिया में लोग जुड़ रहे हैं, चर्च में जुड़ रहे हैं, मसीही बन रहे हैं, लेकिन उनके अंदर उद्धार का सही अनुभव या जीवन का परिवर्तन उनके अंदर नहीं पाया जाता था। सो इसका परिणाम क्या हो गया कि नामधारी लोगों की भीड़ जमा हो गई। सो चूंकि उनका जीवन बदला नहीं है और इसलिए क्या हो रहा है कि वो नामधारी मसीह के रूप में बन गए और उनकी भीड़ जो है, उनके जत्थे जो हैं आ, दिखाई देने लगी। और ऐसा हो गया कि आ, वहां पर अनुशासन जो है, अनुशासन नाम का चीज जो है है ही नहीं, ठीक है। सो बहुत सारे अनुशासनहीनता या आ, अनुशासन आ गए, अनुशासनहीनता आ गई और नैतिकता गिर गई, नैतिकता थी ही नहीं। सो चर्च इन समस्याओं से निपटने हेतु क्या किया, मसीही साधु सन्यासियों की जीवनचर्या को शुरू कर दिया, जो मठों में रह करके उच्च नैतिक मूल्यों एवं पवित्रता को प्राप्त करना चाहते थे। और तो इसलिए इस प्रकार से उनको मठों का एक ऐसा इंट्रोड्यूस किया गया या बताया गया कि आ, मठ जो है आ, एक ऐसा स्थान हो जाए जहां पर मसीही लोग रह करके अपने नैतिक जीवन को बढ़ा सके और पवित्रता में और हर एक प्रकार के उच्च कोटि के मसीही जीवन को वो जी सके, जो प्रेरितों का जीवन था। सो शारीरिक अभिलाषाओं पर जय पाना भी उसमें शामिल था कि बहुत सारी शारीरिक अभिलाषा और बहुत सारे ऐसे चीज हैं जिनके ऊपर उनको जय पाना था। और कलीसिया में सांसारिकता से तंग आ गई लोगों ने मठ में शरण लेना शुरू कर दिया। सो, जो भी चर्च में हुआ करता था, बहुत सारी कुरीतियां, बहुत सारे ऐसे अश्लील चीजें जिनके कारण लोग मठों की ओर आ, चले गए और उन्होंने क्या किया, मठ में शरण लेना शुरू किया। परिवार को छोड़ दिया उन्होंने, समाज को छोड़ करके, ऐशो आराम को त्याग करके साधारण जीवन बिताना शुरू किया जो मठ में रहा करते थे। सो, उनका उद्देश्य था उद्धार और शांति को प्राप्त करना। सो, ये उद्देश्य जो है आ, उनके लिए जो है आ, आवश्यक था कि मठों में रह करके वो ऐसे जीवन को प्राप्त करें। लेकिन फिर क्या हो गया, आ, क्योंकि शैतान कभी भी वो चुप नहीं बैठता, हर एक जगह अपना काम करना चाहता है शैतान और शैतान के लोग। तो फिर क्या हो गया कि बाद में जो है आ, मठों में रहने वाले लोगों के अंदर भी पाप पनपने लगा। सो उनमें पवित्रता की झूठी शिक्षाएं, बाइबल आधारित शिक्षा नहीं थी उनके, आत्मिक घमंड होने लगा उनके अंदर। मठों में अपार धन दौलत की वजह से भी भ्रष्टाचार बढ़ने लगा, पद और प्रतिष्ठा एवं पैसे की होड़ बढ़ गई। ठीक है, यद्यपि कई मठों ने बीमारों, गरीबों और दुखियों की सेवा का अच्छा नमूना पेश किया, जो आज भी कई कलीसिया के लोग, कई ऐसे लोग किया करते हैं। और उसमें आ, आ, क्या बोलते हैं, कैथोलिक चर्च भी, कैथोलिक प्रीस्ट भी आते हैं। सो इस प्रकार से नमूना तो पेश किया, लेकिन कई स्थानों पर मठों ने प्रभावशाली मिशनरी केंद्रों के रूप में भी कार्य किया और अंधकार के युग में भी मठ सक्रिय रहे और कई सदियों तक ये मसीहियों के ट्रेनिंग केंद्र बने रहे और सुसमाचार प्रचार व चर्च की को आत्मिकता की ओर, आत्मिकता की रीति से जीवित रखा। हाँ, आत्मिक रीति से उनको जीवित रखा। और आ, इस बात को भी हम देखते हैं कि लोग जो है आ, किसी न किसी रीति से आत्मिक रीति में वो आ, बने हुए थे। तो अब जो है आ, तीसरी चीज हम क्या देखते हैं इस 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 दौरान में, इस सदी में, कि चर्च की आराधना क्या थी। सो इस युग में चर्च की आराधना में कई परिवर्तन आ गए, कई परिवर्तन आए। सो आराधनाएं चर्च भवनों में होने लगी और अति सुंदर चर्च भवन बनने लगे, क्योंकि आ, लोग जो है बहुत सारी चीजों को आ, देख रहे थे, बहुत सारी चीजों को प्राप्त कर रहे थे और मठ में रहने वाले आ, लोगों का जो समर्पण था और उनके सक्रिय कार्य थे, उसके कारण जो है आराधनाओं में क्या होने लगे, परिवर्तन आने लगे, आने लगे और लोग जो है इस प्रकार से आ, आ, चर्च का भवन जो है बनाना जब शुरू किया, अति सुंदर और आ, एक तरह से सराहनीय कार्य जो है होने लगे। और पहले से ही प्रति रविवार की आराधना होती चली आ रही थी और उसमें जो है उस आराधना में प्रभु भोज का बड़ा महत्व होने लगा। सो प्रभु भोज भी जो है एक बहुत बड़ा आराधना का एक भाग बन गया और बपतिस्मा विधि तथा वचन का प्रचार हुआ करता था। सो चर्च का ये एक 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 बहुत बड़ा रोल चर्च में, अच्छा, या चर्च भवन जो बोलना चाहिए, या कलीसिया का जो आ, जो जो जमा होने का प्रावधान था, उसमें ये सारी बातें होने लगी कि बपतिस्मा विधि और आ, वचन का प्रचार होना प्रारंभ हो गया और प्रार्थना भजन गीत होते थे। और इस समय में कई गीत लिखे गए और उसके साथ साथ उसी समय में विधि बुक आदि चीजें भी लिखी जाने लगी। विधि बुक के बारे में अगर जानना चाहेंगे तो और भी जान सकते हैं कि भी बपतिस्मा कैसे देना है या ऑर्डिनेशन कैसे देना है, बच्चों का डेडिकेशन कैसे करना है, मृत्यु दाह संस्कार कैसे करना है, वो सारी विधियां जो है भी आ, आ, लिखी गई और उसको आ, प्रतिष्ठित की गई। तो इस तरह से जो है आ, हम क्या देखते हैं कि आ, आराधना ये सब चीज चर्च का अस्तित्व इस प्रकार से था। लेकिन अब क्या देखते हैं कि आराधना में मूर्ति पूजकों का आ, या मूर्ति पूजक तत्वों का भी प्रवेश प्रारंभ हो गया। सो इसी युग में मसीही आराधना में मूर्ति पूजक तत्वों का प्रवेश प्रारंभ हो गया। सो चर्च अन्य जातियों के मध्य में, हाँ, मध्य 300 वर्ष से रह रहे थे। हाँ? सो चर्च जो है अन्य जातियों के बीच में 300 वर्ष से जो है रह रहा था और इसलिए मसीहियों में क्या हो गया, परिवर्तन या मसीही विश्वास का अनुभव गहरा नहीं था और इसलिए क्या हो गया, संतों की पूजा प्रारंभ करना शुरू हो गया। सो आज भी आप देखते होंगे कि आ, आ, संतों की पूजा की जाती है और जो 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 मसीही सेवा में कार्यरत रहे उनको संतों की पदवी दी जाती है। जैसे हमारे भारत में काम करने वाली आ, मदर टेरेसा जो हैं उनको संत की उपाधि दी गई और अब उनकी पूजा होती है। सो इस प्रकार की प्रवृत्ति, इस प्रकार के विचारधाराएं जो है प्रवेश कर गई। उसके बाद आ, माता मरियम को ज्यादा मान सम्मान और, और उसकी उपासना करने लगे और उसे परमेश्वर की माता कहकर तक कहकर पुकारना प्रारंभ किया। तीसरी चीज ये हो गई कि मसीही अपने आप में सोचने लगे कि उनमें चमत्कार या चंगाई की सामर्थ्य है और उनमें बुरी शक्तियों को काबू, काबू करने के लिए भी उनको शक्ति मिल गई है। तो इस प्रकार के एक प्रकार का घमंड भी या इस प्रकार की ऐसी सोच भी आ गई आ, कि उनके चलते या उनके अंदर आ, कार्य हो रहा है, आ, न कि मसीही का, मसीह का आ, आत्मा कार्य कर रहा है या वो चंगाई कर रहा है, ये लोग कर रहे हैं। इस प्रकार का उनके अंदर मन में बातें आ गई। उसके बाद धार्मिक यात्राओं की शुरुआत हो गई और सोचने लगे लोग कि यहाँ वहां जाने से बड़ा लाभ होगा, वह चमत्कार होगा। और अन्य जाति मूर्ति पूजक तत्वों के प्रवेश से मसीही मध्य युग में मसीही धर्म में अज्ञानता, अंधविश्वास का कब्जा हो गया है। अंधविश्वास ने कब्जा कर लिया और कई प्रकार के धर्म विज्ञान, सैद्धांतिक मतभेद और उभर करके सामने आ गए। और इन विवादों के आ, हल हेतु एडी चार सौ इक्यावन में चार बार 320 बिशपों की काउंसिल ऑफ ने, ने, नेसियंस को बुलाया गया। मतलब इन सब अंधविश्वास को, इन सब बातों को कैसे दूर किया जाए या इस विवादों को कैसे हल किया जाए, 120 पा-, पा-, आ, बिशपों का ना, एक काउंसिल या एक सभा आ, जिसको नेशियन कहला जाता है, द काउंसिल ऑफ नेशियन, उसको बुलाया गया और उसका समाधान करने की कोशिश की गई। सो कैथोलिक चर्च का विकास हो गया और उसमें एडी 400 में कैथोलिक चर्च जो है एक सशक्त संस्थागत ढांचे के रूप में बिशपों और पोपों के रूप में उभर कर आ गया। तो इस एडी 400 आ, के आ, लगभग में। सो रोम ने बिशपों को पतरस के उत्तराधिकारी मान दिया और उसको स्वीकार किया कि ये लोग जो है पोप और बिशप लोग जो है आ, पतरस जो हमारा प्रेरित था उसके ये उत्तराधिकारी हैं या उसके आ, पीछे आगे काम को बढ़ाने वाले लोग हैं। सो रोम के बिशपों का अधिकार व शक्ति आ, दी गई तथा एडी चार सौ उनचास से लेकर के 461 में लियो प्रथम ने पोप के रूप में चुन लिया गया। सो पहला पोप जो है लियो प्रथम जिसका नाम था, उसको जो है पोप के रूप में चुन लिया गया। और उसके बाद कैथोलिक चर्च से आ, विभाजन या अलग हम क्या देखते हैं कि जब आ, आ, जब इस प्रकार के आ, आ, जब मतभेद आए और बहुत सारा चीज हुआ तो क्या होगा, कलीसियाएं जो है अलग-अलग होने लगी और कैथोलिक चर्च से विभाजन भी होना प्रारंभ हो गया। जिसमें से हम पहला देखते हैं कि अफ्रीका का डोनाटिस्ट चर्च जो है वो अलग हो गया, पर्शिया का आ, नेस्टोरियन चर्च जो है उससे अलग हो गया, चर्च ऑफ आर्मेनिया आ, आ, ने चाल्डियन के मत को मानने से इनकार कर दिया और वो अलग हो गए। जैकोबाइट चर्च आ गए और जब जैकोबाइट चर्च छह छठवीं सदी में अस्तित्व में आए और आज भी वे सीरिया एवं भारत में मौजूद हैं। और कॉप्टिक चर्च जो है वो मिस्र और इथोपिया में कैथलिकों द्वारा अलग किए गए, अलग कर दिए गए और तब से आज तक ये अस्तित्व में है। सो इस प्रकार से जो है आ, आप देखते हैं कि आ, इस समय के दौरान, इस युग के दौरान बहुत बड़ा एक आ, एक बदलाव आया और कलीसिया का रूप जो है आ, अलग ही हो गया, जो आप आज भी बहुत सारे ऐसे चीजों को अस्तित्व में पाते हैं। आ, और इसलिए इस प्रकार, इस प्रकार से ये इतिहास आगे बढ़ता है। सो, आ, आपको अगले, आ, अगले सत्र में या अगले टीचिंग में आ, और भी इतिहास के आगे पन्नों को आ, बताऊंगा मैं, और इसलिए अभी तक के लिए यहाँ पर विराम देता हूँ। परमेश्वर आपको आशीष दे और इसको और भी अच्छे से समझकर इसको अध्ययन करने के लिए प्रभु आपकी मदद करे। जय मसीह की।